कितने बड़े बड़े कामों को अंजाम दिया जा सकता है, कितना बड़ा वेलफेर किया जा सकता है इसकी दरसल मिसाल पेश की प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने इस वक्त आपको बता दे, चर्चा के लिए हमारे साथ महमान जोड़ चुके हैं और 74 माँ ये जो सत्र था प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जो कुछ बोला है लेकिन यहां मैं ये बाद जोड़ना चाहूंगा जो पूरा मीडिया बता रहा था, जो पूरा एक्सपेक्टेशन थी कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी यहां से आतंगवाद के खिलाफ आवाज बुलंद करेंगे उन्होंने आवाज जरूर बुलंद की सधे हुए शब्दों में लेकिन उनका जो एजेंडा था इस बार कुछ और था दुनिया को बताना था कि भारत किस तरीके से अपने दायरे में रहते हुए मिसाले पेश कर रहा है वेलफेर के काम कर रहा है, जलकल्यान के काम कर रहा है ठीक है, मैं राजनीतिक विशलेशिक आप है, आप से जाना चाऊँगा इस पूरे जो मोदी जी ने यहाँ पर कहा है दुनिया को जो मैसेज दिनी की कोशिश की है किस अंदाज में देखते हैं आप इसे क्योंकि बहुत कुछ अलग कहा जा रहा था और ये जो भाशन उनका है, बिलकुल मुक्तलिफ पूरा भाशन जो इनका रहा वो मेरे ख्याल से पूरी तरह से सकारात्मक रहा प्रमुक जो बाते जो अच्छाईयां जो मैं देख पा रहा हूँ जो निश्चित रूप से दुनिया को आकरशित करेगी वो है कि गांधी की सत्य और अहिंसा से बात को शुरू करना और स्वामी विवेका नंद के सौहाद और शांती की बात से भाईचारगी और शांती की बात से खत्म करना ये बहुत महत्यपूर्ण बात है दोनों हमारे देश के महान लोग है और महान संदेश जो दुनिया में है और हमारा भारत इसका पतीक है इसके बाद इसको दो हिस्सों में अगर बाटे उनके भाशन को तो एक हिस्सा वो है जिसमें कि वो सारी उपलब्दियां हैं जो नरेंदर मोदी जी की सरकार में वो कहते आए हैं और उस उन उपलब्दियों को उन्होंने ग्लोबली पेश किया है कि कई देश उनसे सीख सकते ह हलागे इसका आलोचना का पहलू ये होगा, कि जो बाते आप बता रहे हैं, कई देश्ट ये बहुत पहले करचुके aos का दूसरा और अलोचना उत्म पहलू होगा। इसके बाद आप दूसरा पार्ट में आप आए, मैं संशेप में बोल रहा हूं जब कि सारी चीजे तो आप दिखा ही रहें कि किस शेतर में उन्होंने क्या क्या कहा जैसे 11 करोड शौचाले बनाना स्वास बीमा इस सब्सक्रा मैं जिक्र नहीं कर रहा है दूसरा पार्ट है आतंक वाद पर इसी प्लेटफॉर्म पर पिछले किसी भी सूरत में भारत की तरफ से कश्मीर का मुद्दा नहीं उठेगा यह मुझे और निश्चित रूप से इम्राम खान जब बार्शन देंगे तो कश्मीर का ही मुद्दा उठेगा यह मैं लगातार कह रहा है तो एक हिसा प्रेम कुमार जी आपको थोड़ा सा रूखन पर बोलेंगे और जिस तरीके से पाकिस्तान लगातार अपनी दोगली नीतिया चलता रहता है उस पर निशाना साधेंगे लेकिन आपको लगता है आपका जवाब मिला हो सकता है कि उस देश के वासिये हम है जिस देश ने युद नहीं बुद्ध दिया है इसमें आपके ही कह रहे है सबसे पहले तो मैं हमारे प्रधान मंत्री जी को कहूंगा वाओ प्रधान मंत्री जी अनेकता में एकता भारत की सान है इसी लिए हिंदुस्तान महान है यह आपने आज युनाइटेग डिशन असेम्मिली में करके दिखाया जिस प्रकार से भारत किस स्थिती में था और उसको बदलाव में लाकर के और उस मुकाम तक ले जाने के लिए जो कारिक किये गए हैं अब तक उनकी जो प्रसंसा की उनको बताया पूरे विश्व को यह बहुत बड़ी बात क्योंकि अभी मेरे साथी ने कहा गिए लोग बह से हम सहमत हैं लेकिन क्या हमारा देश उसस्तिती में था पहले यह बताना पूरे विश्व को जरूरी था जरूरी है और वही मोदी जी ने किया हम उनका बहुत आभार प्रकट करते हैं इसके उबर रही बात जो आपने सवाल किया आतंकवाद इसके लिए पिछले पांच सा से मोदी जी सारे राष्टा ध्यक्षाओं से जा करके मिल करके एकमत करने के लिए इन्होंने यानि आतंकवाद को दूर करने के लिए एकमत करने की कोशिश की और उसके उपर बिल्कुल छोटे शब्दों में पूरे विश्व को बता दिया कि आतंकवाद सिर्फ अकेले नह सकता है इसलिए वो करने की आपशिकता है ठीक है रिटायड करना जेपी सिंग भी हमारे साथ है जेपी सिंग जी आप से भी जानना चाहेंगे बहुत उम्दा सा ये भाचन लगा बहुत छूटा सा ये भाचन था अलागी 15-15 मिनिट ही आसाइन किये जाते हैं लेकिन 15-20 प्रवावित हों मैं अपने विचार व्यक्त करने से पहले मैं यहां से बताना चाहूंगा कि मैं आज बहुत ही गौरवानमित महसूश कर रहा हूं कि हमारे देश के प्रधान मंत्री ने यू एंड यूनाइटेड नेशन जनर्रल असंबली के पतल से जिस तरह से पूरे वि अपने भाशन में बताया कि भारत एक शांते प्रियादेश है भारत युद नहीं चाहता गौतम बुद्ध जैसे महान विबूतियां हमारे यहां जन्म लिया है पैदा हुई है उनका संदेश था पूरे विश्म शांती करन वंतो विश्मारियम पूरे संसार को आर्या बना और ये बात विश्व पटल से सामने आनी भी चाहिए थी भारत ने आज तक किसी हमले की शुरुआत कभी नहीं किसी देश पर कोई हमला नहीं किया एक छोटे छोटे देश ने बगल के देश ने आप लगा लीजिए उसने कई बार हमले किये हैं और हकीकत ये अंतरासी जग पाकीस्तान की पूरी डेश बिल्कुल साफ हो चुका है कि वह आतंकवाद को पना देता है और हर ये उसकी जो है पाकस्तान की बेचती भी है हर एक पड्ल पर उसका उसका पाकेस्तान का उसका पोल खुली है कि पाकिस्तान में आतंग की पनाह लेते हैं और आसाई आईसाई तो देर इस नो नीड कोई उसमें जरूत नहीं है कि मोदी जी अपने बाशन में आतंगवाद का जिकर करें पाकिस्तान अपने देश को संभाले पाकिस्तान आतंगवाद को खतम करें उसको चिंता है 370 की, 370 हमारा अपना आंतरिक मामला है अरे अपने देश में देखो, किस तरह से माना मुद्कारों का उल्लंगन हो रहा है ठीक है, 370 हमारा आंतरिक मामला है लेकिन शुरुआत जो परदान मंतरी ने की, बहुत ही सदे हुए लफजों में और जो विकास ठील देश कैसे आगे बढ़ रहा है भारत उस मेसेज के साथ, जिसमें आपको पहले भी दोरा चुका है 11 करोड शोचाली की बात की, ओबामा केर जैसे कहा जाता था, मोदी केर कहा जाता है आयूशमान भारत को, उसमें 50 करोड लोगों को जब ऐसे बड़े मेसेज के साथ, इसके अलावा, क्रॉप्शन के जरीए, क्रॉप्शन को रोक के दरसल 20 करोड बिलियन, 20 बिलियन डॉलर जो है, यानि कि लगबग डेढ़ लाग करोड रुपया बचाया गया है डारेक्ट जो ट्रांसफर बेनिफिट मिला है लोगों को, इन बातों से जब शुरुवात होती है किसी विकास शील्देश की, तो फिर मैसेज कैसा जाता है सबसे पहले मैं आदरनी जेपि सिंग जी को करेक्ट कर दूँ पाकिस्तान पर कोई हमला बोलते है और देखे है किस रवानगी भाषन में रवानगी कितनी अच्छी है जब आतंकवाद का जिक्र जब वो करते हैं तो पहले UN Peacekeeping Force हमारी जो उसका जिक्र करते हैं कि हम कैसे दुनिया को हम शांती प्रदान करते रहें हमारा यो जो योगदान है उसके बाद वो आतंकवाद का जिक्र करते हैं और तब कहते हैं कि आतंकवाद में दुनिया बटी के लिए प्रयास कर रहे हैं हमारा योगदान सबसे ज़्यादा है उसी तरीके से हम अगर पीडित हैं तो हमें पीड़ा मुक्त करने में भी दुनिया का योगदान होना चाहिए ये संदेश दे रहे हैं अनजीव कोशिक पॉलिटिकल एनलिस्ट हैं ये भी दो-दो पॉलिटिकल एनलिस्ट हमारे पैनल में रहेंगे और साथ में रिटाइड करना है जे-पी सिंख तो हमारे साथ जुड़े हुए हैं इंसे भी राय लेंगे शुरुआत करता हूँ चुनिंदा शब्हे लेकिन जो तियो थी एक world leader की speech थी और उन्होंने किस तरीखे से अपनी बात रखी कि एक विकास शील देश है उसमें जो लोगों की problems होती है उसको किस तरीखे से भारत जो है बड़े अच्छे तरीखे से किस तरीखे से address कर रहा है उसमें उन्होंने सोचता की बात की उसके लावा आपने ये हैल्प की बात की उसके लावा फाइनेशल इंकलूजियन और जिस तरीके दे डिचिटाइजेशन की वैसे करप्शन में कमी आई है उसकी बात की उसके लावा उन्होंने ये भी जिकर किया इन्वायर्मेंट का भी जिकर किया कि गिलोबल वार्मिंग एक आज बहुत की पीस कीपिंग के लिए वर्ल में जो यूएनो में सबसे ज़ादा अगर कोई मुल्क जो है वो योगदान देता है वो भारत देता है और भारत के फौजी जो है अपनी जान भी निचावर करते हैं इस पीस को बरकरार रखने के लिए वर्ल में उन्हों आसे नहीं सालों से पीस और प्रॉस्परिटी की बात की उन्हों ने ये भी ध्यान दिलाया कि ये यूएनों की स्थापना इसी वज़ा से की गई थी डॉक्टर महमूद आलम आप से ये समाझना चाओंगा आप से कुछ मिनिटों बाद इमरान खान भी मंच पर होंगे अब वो पशो पेश में होंगे क्योंकि प्रधार मंती नरेंद्र मोदी जिस अंदाज में उनके जो सलहकार होंगे उन्होंने जो स्क्रिप्ट तयार की हो उनका तो सारा यू आर एपसलूटे राइट जो भी उन्होंने महनत कियोगी उस पे सब पर पानी फिर गया उसके साथ साथ देगी उन्होंने एक बहुत अच्छी बात की कि अगर वर्ल्ड में आप पीस और प्रॉस्परिटी चाहते हैं तो टेररिज्म का खात्मा करना बैट टेरिज्म की बात नहीं होगी टेरिज्म होता है और उसको खतम करने के लिए वर्ल्ड को यकजुट होना पड़ेगा वर्ल्ड को एक पलेट-फॉर्म पे आना पड़ेगा वरना आप टेरिज्म को खतम नहीं कर पाएंगे ओवर ओल एक बहुत ही मैच्छी और एक वर वो agreement जो हैं वो sign करने थे वहाँ पर भी वो बैठे कई देशों के रास्टा धिर्शों से भी उन्हों मुलाकात की है कुल मिलाकर पिछले पांस से छे दिनों में और जो आगास था और अंजान तक इस यात्रा को कैसे देखते हैं देखिए वेल प्लांड हार्ड वर्किंग जर्नी रही जिसमें जो जो वो चाहते रहे वो ऐसा करते रहे जरूरी नहीं कि हर जगे उन्हें एक चिक सफलता मिली हो कि जहां वो उम्मीद कर रहे थे कि इतना बड़ा इंवेस्टमेंट का कमिटमेंट होगा संभवत है कहीं कहीं उतना बड़ा कमिटमेंट ना हुआ हो लेकिन जितनी प्लानेंग आप एक अंतर रास्टिये पटल पर जाके कर पाएं और एक्जिक्यूट कर पाएं निस्चंदे बधाई के पात्र है हमारी नरिंद मोदी जी और उनके पूरी टीम अब इसमें देखते हैं कि उन्हें खास बात क्या रही लेकिए उनोग आज बुद्ध की चर्चा की गांधी की चर्चा की और स्वामी विवakesकानमदी की चर्चा की अब हम कोई कमजोर ब्यक्तित तो नहीं है, अब हम कोई कमजोर देश नहीं है, अब हमें गुसा करने का दिकार है, लेकिन अपने गुसे को नमरता की चाशनी उड़ा कर, उनने का आतंग के खिलाब आक्रोश है, तो वो एक नया जो है नरेटर तयार कर रहे हैं, दूसरी है कि जितना सिंगल यूज प्लास्टिक हम यूज कर रहे हैं, उससे ज़्यादा आप कर रहे हैं, बिना पॉइंट आउट किये, बिना इशारा किये, वो पूरे बिश्चु को इसारा दे रहे हैं, कि हम तो तयार हो गए, आपके बिना जगाए, अब आप भी जागी है, जै बिल्कुल, और मजे की बात ये है कि इस मुद्दे पर नो ने जिस तरीके से पाकिस्तान का नाम नहीं लिया, तो आप समझेए कि इंगलिश की कहावत है, इग्नोरेंस इस बेस्ट पनिशमेंट, अब पाकिस्तान के पास कहने को क्या बचेगा, क्योंकि भारत ने उसका ना इमरान खान के पात, क्या आखरी लमहों में कोई स्क्रिप्ट चेंज होगी, दो चार जो संटेंसे वो चेंज किये जाएंगे, जल्दी जल्दी. जल्दी जल्दी अमेरिका की रही बात अभी परधान मंतरी के भाशन की बात चेदी करें लेंगे, तो हमारे परधान मंतरी इतने सक्षम है कि तमाम बिंदूओं को अपने आप में समेटे हुए और कम समय में बेहतर तरीके से रख़पाने में सक्षम है और उन्होंने वही किया, एक मैसेज दिया, लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस टेरर की बात हो रही है, जिस आतंगवाद की उपर बात हो रही है, थोड़ा सा इस पर ठीक है, यह बात बिल्कुल सही है कि यदि इसके बारे में चर्चा होती, विस्तार से चर्चा होती, तो पाकिस्तान को भी तो उसमें आपको दिखाई देगा कि वह ओर लास्ट में यही कहते हैं कि लास्ट टाइम में कोई न कोई एक रास्ता निकालना होगा और वो निकालने के लिए हम बीच में तयार है, यह यह बात है कि उनकी जो मंसा है, वह आप भी समझ रहे हैं, लेकिन किस तरह से अपने इस बात को पटल पे रख पाते हैं क्या इस पे चर्चा करने की बात होती है और जिस तरह से पॉलुशन की बात हो या अपारीक से मंदो की बात हो जिस तरह से मोदी जी ने रखा वो इन मामलों में सक्चम है और बेहतर तरीके से रखते हैं जेपी सिंग जी करनल जेपी सिंग जी ये बताई कि दरसल सिक्के के दो पहलू होते हैं हमने 21 तारीक से लेकर आज तक जो मोदी साहब ने जो कुछ वहां किया है सब टीवी पर लगातार चल रहा है और अच्छा लग रहा है पॉजिटिव संकेत आ रहे हैं लेकिन इस बीच सिक्के के दो पहलू में जब अनलिस्ट बात करते हैं क्रिटिक्स बात करते हैं वो ये कहते हैं कि तरह सल परधान मंतरी नरेंद मोदी वहां पाउंचे उन्होंने बहुत सी मेहनत की उन्होंने अपना टैलेंट दिखाया जो वो मैक्सिमम कर सकते थे उन्होंने किया लेकिन इन सम्मेश शातिर जो निकले है वो अमेरिका के राज़पती ट्रम्प निकले आप मानेगे इस बात को उन्होंने किसी को कुछ दिया नहीं किसी से कुछ लिया नहीं नूटल करके छोड़ दिया बिलकुल मैं आपकी बात से बिलकुल सहमत हूं कि वो दोगली राजनीती करते हैं ट्रम जी एक तरफ जो है मीडियेशन की बात करते हैं और एक तरफ जो है वो शांती वारता की बात करते हैं अब जो भारत है मोदी जी न लेकिन जिस तरह से अमेरिका ने, ट्रम्प ने अपना रुख जताया है कि हम मीडियेशन के लिए तयार हैं, मीडियेशन कर सकते हैं दोनों देशों के बीच में, मोदी जी ने बिलकूल पूरे विश्च को साफ संदेश दे दिया है, कि नए, वी डॉंट वांट रेनी मीडिय हम दोनों देश जो है, अच्छा इस बीच ये भी समझना चाहूंगा आप से, कि ये भी क्या भारत की ताकत है, कि एक इतने बड़े मुल्क का इतने शक्ति-शाली मुल्क का रास्पति जो है, लगातार ये बात कर रहा है, कि में मिडियेशन के लिए तयार हूँ, मैं मध्य मध्यस्टा के लिए तयार हूँ, और उधर भारत से कोई रिस्पांस नहीं आया था, पाकिस्तान तो खैर भीक मांग रहा है, कि मध्यस्टा आप करीए करीए करिये, लेकिन भारत की तरफ से रिस्पांस नहीं आता है, अमेर्चा की ही धरती पर मौझूद है, परदान मंतर अब हम सक्षम हैं और जिस तरह से पिछले 5 साल से मोदी जी ने पूरे विश्छ को संदेज दिया है, टरॉम्प को संदेज दिया, अमेरियुका को संदेज दिया है और अपने जो पडोसी देशें, जो अपने पडोसी दुसमन हैं, चाइना और पाकिस्तान इनको साब संदेज दिया है कि बारत हर तरह से सक्षम है पाकिस्तान समय समय पर परमानु युद्ध की धमकी देता है यह गीदर भवकी जो है वो नहीं चलेगी जिस तरह से पहले हम इस गीदर भवकी से डर जाते थे आप्टर मोदी जब उनकी सरकार बनी है 2014 में पूरी सरकार जो है जिस तरह से देश को आगे बढ़ाया है पोस्त 2014 आपका ये कहना है कि अब जो है तासीर भारत की पूरी तरह से बदल चुकी है इसे विश्ट भी माल रहा है अधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सधे हुए शब्दों में क्या क्या कहा है यूएन पिस्किपिंग मिशन्स में सबसे बड़ा बलिदान अगर किसी देश ने दिया है तो वो देश भारत है हम उस देश के वासी हैं जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं शान्ती का संदेश दिया है और इसलिए हमारी आवाज में आतंक के खिलाब दुनिया को सतर्क करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक है आतंक के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती है जिनके आधार पर यूएन का जन्म हुआ है और इसलिए मानवता की खातित आतंक के खिलाब पूरे विश्व का एक मत होना एक जुट होना मैं अनिवार ये समझता हूँ तो किसे मुल्क की सीरत को इतनी आसानी से इतने अच्छे शब्दों में बाया कर जाना यकीन है ये परधान मंतरी नरेंद मोदी ही कर सकते हैं चर्चा में वापस लोड़ते हैं एक बार फिर रुक करते हैं डॉक्टर आलम का आलम आपसे अब ये जानना चाहूँगा एकनामिक अफिर्ट पर भी आपने का कि आपसे बात करूँगा लेकिन उससे पहले में ये जानना चाहूँगा अपनी सरजमी पर तो फिर उन्होंने दो बाते माली एक तो सीधे सीधे अमेरिका को कटगरे में खड़ा कर दिया तो अमेरिका उस बात को भूलेगा नहीं आसानी से और दूसी बात सीधे तोर पर जो आतंक की बात होती थी उस पर खुद ही उसने कबूल नामा ले लिया है इस पर आप बोलने के लिए क्या रहे गया मन्स से क्या बोलेंगे इमरान खान? कितना भारत से प्यार करता है लेकिन आप ये देखिए जब पीस टॉक शुरू ही उनकी तो किस तरीखे दे इसने ट्रम्प ने ओवर नाइटली इमरान खान को आगे खड़ा कर दिया पाकिस्तान को आगे खड़ा कर दिया वर्ल जानती है अगर कही पर भी टेरिडिस्म का क यूएसे कोई एक्षिन ही लेता है तो आप ये समझने की कोशिए उसके अलावा जब हमने ये बोल दिया कि भाई ये हमारा कश्मीर हमारा जो है इंटरनल मैटर है आप मेडियेशन मेडियेशन की छे मरतबा भी दो-तिन दिन में वो बोल चुके है तो मैं जो अपने को पैन अवामी बिलकुल फेल हो चुकी है इंफिलेशन उनके अब बहुत ज़ादा यू विल बी सर्प्राइस टुएर के उनके आद दूद 140 रुपय किलो है पैट्रॉल से ज़ादा है वहां के अवाम जो है बिलकुल मायूस हो चुके है उसके अलावा अपोजिशन भी जो है इम अब फंडमेंटलिस के पास है कि इमरान खान को पूरी तरह से आर्मी ने स्पॉंसर किया तो यकीना फिर इनकी जो स्क्रिप्ट आर्मी ही लिखती होगी सब कुछ आर्मी ही डिक्टेट करती होगी आपने करना है कि मुझे कोई हैडिटेशन इस बात में भी नहीं है कि पाकिस्तान की टॉप ब्रास जो है आर्मी की वो पेंटागॉन के पेरोल पे है उन्हें अच्छे तरीखे से मालूम है उन्होंने हमेशा उसको यूज किया है वो यह अच्छे तरीखे से जानते हैं तो अब यह है कि उनको पकिस्तान इतना कश्मीर कश्मीर इस वज़ए से कर रहा है जो कि उनके डॉमेस्टिक और्डियंस है जो डॉमेस्टिक प्राबलम से उनकी तरफ से इसका धियान हटाया जाए और अगर आप देखें पकिस्तान इजे फेल्ड बिस्ते और उनका वुजूदी जो है व वो उनको ना पड़ती पहली बात तो यह कि अंतराश्टी जगत में चाहे किसी के सो मित्र हो और किसी का कोई मित्र ना हो कोई भी अपरसांगिक नहीं होता है हर एक का अपना-पना महत्त बना रहता है चुकि राजनीतिक रिष्टे आपस में बंते-बिगड़ते रहते हैं तो जो पाकिस्तान आज अमेरिका आज पाकिस्तान को शायद वैल्ल्यू करे या ना करे रसिया वैल्ल्यू करे ना करे बक्त पढ़ने पर पाकिस्तान को भी दोस्त बनाने से पीछे नहीं हटेगा है कोई भी चाहिना तो उसका दोस्त है भी और कभी वो उसको लात मारते कोई भरोसा नहीं है तो को प्रिष कुछ मजबूरीयां है अफगानिस्तान से भी निकलना ए एरान से भी मिडियेशन चाहता है अमिर्का पाकिस्तान के जरीए तो कहा जाए कि बैलेंस अप्रोच थी या फिर नेगिटीव अप्रोच थी जैसे कि बार बार कहा जाता है कि ट्रम्प साल में पता ने कितने हजार बात जूट बोलते हैं अमेरिका की भी एक बड़ी समस्या यह है कि वो हिंदुस्तान के रुख को पैचान नहीं पा रहे हैं उन्हें लगता है कि मैं अगर हिंदुस्तान की मदद करूँगा तो तब करूँगा जब यह मेरे नीचे रहे मेरे कंट्रोल में रहे लेकिन हिंदुस्तान है अब नया हिं मंत्री जी रूहानी साब के साथ मुलाकात कर लेते हैं जो उनके दिल में आग लगा देता है तो ट्रम्प साब को समझ नहीं आता है कि मैं इन और कि मैं एक दोड़ाया को संथैं लेकिन आर्वीट्रेशन होता है वहां जजमेंट होता है चाहिए किसी को कुछ मिले यहां वह आर्वीट्रेशन करना चाहता है जो इंदोस्तान को मंजूर नहीं है पाकिस्तान बाटार बार रिक्वस्ट जालता है पर युकि इंटरनेशनल लॉइ अलग है कोई एक कोडिफाइड लॉइ नहीं है कि हांगर किसी ने F.I.R की तो आपको अपेश होना ही पड़ेगा ंध्या रोहानी से मुलाकात ये भी दिल्चैस्ट नहीं अब आपको पता ही है यूएस जो है लार्जेस प्रोड्यूसर हो गया है अब उसे मार्किट भी चाहिए हाला कि वो खुदी बहुत बड़ी मार्किट है लेकिन भारत जैसी बड़ी मार्किट मिल जाए तो सोने पर सुहागा हो जाएगा तो अगर जिस तरीके से ट्विस्ट करते हैं देखा कि हसन रुआनी के साथ अगर मुलाकात होती है तो इसका एफेक्ट तो जाता है अमेरिका पर ट्रम्प को ये पता होगा कि अगर हमें मार्किट चाहिए तो हमें भारत का लिहाद तो अहलियाज में करना है अब कुल्दीब जी इसमें बड़ी रोचक बात आपको बताता हूँ आप सुनके आपको भी ठीक लगेगा कि अमेरिका ने पिछले 25 सालों से 30 सालों से बलकि 40 सालों से अपने तेल के बंडारों को कभी खर्च नहीं होने दिया उन्होंने हमेशा गल्फ के खाली देशों के बंडार को इस्तिमाल करना चाहा और खुद भी खरीदा अब हिंदुस्तान कुछ नई चीज लेके आया है वो कहता है हम सोलर से चलाएंगे और अगर ऐसा हुआ तो 20-25 सालों सो जो करोलों डॉलरों ने खर्च किये वो खत्म हो जाएंगे हिंदुस्तान की एकोनोमी जो है ऑईल की जगे है सोलर पर आ गई और अगर ऐसा हो गया सोलर और इलेक्ट्रिक पर आ गई तो हमारे पास पानी का बंडार भी खूब है अगर आगर आगर आज हमको अमरीका की ज़रूरत से तो अमरीका को हमसे ज़्यादा अमरीका को ज़रूरत है अगर चाइना को कंटेन करना है तो देखे ये राइट टाइम है हार्ड बारगेन करने का देखे हमारा मुकाबला पाकिस्तान से नहीं है हमारा मुकाबला है चाइना से और चाइना जो है अपनी प्रॉक्सी वार पाकिस्तान इंडिया के अगेस कहीं पर नहीं खड़ा होता है। वो सिर्फ चाइना की बेस्ट पर खड़ा होता है। तो दिस इस दी राइट टाइम के हम हार्ड बारगेन करें और चाइना से… वो वहाँ पर भी खर्च करने जा रहा है। पाकिस्तान में आप देख रहे हैं जिस तरीखे से पाकिस्तान को तो उसने अपने कॉलोनी बना लिया। एक तरीखे सा आप ये समझ लें। तो इस वज़ा से अगर और देखिए अमरीका कभी नहीं चाहेगा कि देखिए यूएससर के विक्टन के बाद यूनिपोलर वर्ड हो गई थी। अब बाइपोलर वर्ड है तो अगर कोई उसे टककर दे सकता है तो चीना को कंटेन करने के लिए उसे इंडिया की जवर्वत हैी। तो ये दिस इस दी राइट टाइम कि हम हार्ड बार्गेन करें और जिन चीजों से हम चाइना को टैकिल कर सकतें उसकी डिमांड यूएसे से करें को तो राजपती ट्रम के सामने उन्हों कह दिया कि वो मुझे कहते हैं कि मैं बहुत अक्ता बार्गेन करें हैं अब ऐसा मैं क्यूं कर रहा है। चुकी यह साथ दिनों की जो यातरा रही है उस तूरे यातरा पर यह प्रकास चालेंगे तो देखें कि किस तरह से हम समझ रहा हैं कि Amerikा का इस्तेमाल हम कर रहा हैं हम अपने प्रभुत हम उप्रभुतिक का इस्तेमाल वहा कर रहा है खुद ही अपनी हार माली उसने खुद ही कह दिया अमेरिका की खिलाबी बैयान दे दिया कि उनकी वज़त पाकिस्तान की हार समझ रहे हैं और मैं तो ये देख रहा हूं कि आज जो जो जिस तरह से फंड जो रुका हुआ था किसी एक चलरिस्ट के लिए उनके लिए एक नियम किलो हो वहां एक लाख रुमें से क्या होने बारा है उसको ज़िए खरचे के लेकरा हुआ है कि इस चीज को किस तरह से भुनाने की कोशिश करेगा पाकिस्तान देखिए वही मैंने बुला आप से कोई किसी का पर्मिनेंट दोस्ते ना दुश्में ने आपको अपनी लड़ाई खुद बाखुद लड़नी है लेकिन उसके साथ साथ देखिए हमको बिलकुल पाकिस्तान अमरी हरकतों से बाद नहीं आएगा वो एक फेल्ड स्टेट है उसका तो कामी यही है और उसकी पूरे का पूरा वजूद जो है एंटी इंडिया पर डिपंड है तो आपको देखिए हरकते शुरु कर चुके हैं वो ऐलोसी पे किस तरीके से कोशिश कर रहे है पंजाब में किस तरीखे से कोशिश कर रहें तो उनकी तरफ से यह हरकते होती रहेंगी उसके अलावा देखी हमको बहुत जादा सतरक रहने की बिज़वरत है तरकी ने उनका साथ दिया है तो हमको यह सोचना पड़ेगा कहां पर हमसे बूल लूई तरकी उनके साथ क्यों आया इसी के साथ लेबर पार्टी ने देखी है अपने वैने उसमें क्या बोला है अपने अधिवेशन में के इंडिया में कश्मिर में पर भी साइट होना चाहिए तो यह सारी चीदे पाकिस्तान करता रहेगा लेकिन हमको बहुत जादा प्रो एक्टिव होने की ज़रूरत है जहां तक कि टर्की पाकिस्तान और आप मौरिशेस कह रहा हूँ आपका मालदीव यह मिलकर एक इसलामिक चैनल भी ला रहे हैं मलेशिया अच्छा डिफेंस एक्सपर्ट आप है अब आपसे यह जाना चाहूँगा जिस तरीके से उन्होंने कहा कि हमें अपनी सरहदू को पूरी तरह से दुरूस्ता रखना है क्योंकि पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगा आप उसे जन समर्थन या दूसरे देशों का समर्थन हर खेस नहीं मिला है यह बात खुद परदान मंतरी इमरान खान ने साफ कर दी है अब ले देकर एक ही हतियार उनका बचता है जो सद्यों से वो आजमाते आ रहे हैं पिछले तीन चार दशकों से तुकम से अजमाते आ रहे हैं यही हतियार रहे गा बिल्कुल पाकिस्तान में कोई किसी तरह का बदलाव नहीं आएगा जैसे डॉक्टर आलम साव ने जिक्र किया कि अफगानिस्तान अमेरीका की एक विकनेस है और पाकिस्तान और तालिबान का अफगानिस्तान में वर्चस्व है अगर हमें पाकिस्तान को कंटेन करना है, पाकिस्तान को कमज़ोर करना है, पाकिस्तान एक failed state है, जैसा की सभी वक्तां उन्हें बताया, पाकिस्तान हर जगे पर exposed हो गया है, तो हमें मैं पूर्व सैनिक होने के नाते किस तरह से जो है हमारी सेना एक काम करती है मेरा इसमन से यही ऐलान करने कर चाहूंगा कि अगर पाकिस्तान को कमजोर करना है मिलिटरेली तो P.O.K. में हमारा दखल अंदाजी होनी चाहिए पाकिस्तान का कमजोर करना चीर प्योग ओकी में हमारी जैना हैं जिस तरह से पूरी सक्षम है अगर कोई पाकिस्तान हमारी तरफ को आंक दिखाता है उटली उठाता किसी तरह को मैं यहाँ से पूर सैने कुनात कहूंगा कि किसी तरह से जो है सर्जिकल स्ट्राइक्स हों और उसी तरह से बाला कोड जैसी जो है एर श्ट्राइक को अब आप ही बताए दरसल कि अब यह वो मुफीद वक्त आ गया है कि अब पीओ के पर कोई कारगुजारी की जाए इससे क्य जो स्टेटस है अभी जो प्रेज़न्ट स्टेटस भारत सरकार ने बना रखा है इंटरनेशनल अरीना में जगत में उसमें कुछ नुकसान पहुंचेगा या वाकी भारत की ताकत या शमता का परिचे होगा देखे हमारे नेशनल लीडर्स ने बोला तो है पी ओके इडिस आवर पार्ट और राजनाज जी ने भी बोला है कि पाकिस्तान जो है पुरानी गलती हैं दोहराने की कोशिश ना करें लेकिन ये तो देखिए हमारी जो इस्टेटेजिस्ट है और हमारी हुकूमत है वो ही ड इंटरेशनलाइज ने करना चाहतें कहीं पर कश्मिर गा नामी ने लिए ठीक है लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तो पूरा जोर लगाता है कि इस इश्य को इंटरेशन कर दिया है जो है लेकि मैं एक और बासमाना चाहता हूं कि 2015 में शायद 2015 या 16 में लालकिले की पाकिस्तान की 30-40,000 लोग मारे गए हैं लेकिन 40-50,000 लोग बलूची इस्तान में महद लापता हुएं वो मरे हैं क्या हुआ उनका पाकिस्तानी आर्मी ने उनके साथ क्या किया आपको लगता है कि यह बात जो है यह जो अलगलग प्रोविंस में इतना जो दमन चक्र चल र उनका यो एनो में जो है उनका ठीक है पूटेस्ट नजर आता है यह उनका चल रहा था ठीक है और अई आई टोटली एगरी विद्यो के जिस तरीके से हमको रखना चाहीँ शायद नहीं रखा लेकिन कर रहे हैं बता रहे हैं वर्ड को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यह ब हर इनसान जो है सौधे वादी कर रहा हर इनसान जो है अपने इंटरनेशनल इंटरेस्ट को हतों की रक्षा कर रहा है और यह आपने देख लिया जो अमरीका बहुत बड़ी बात करता है टेरिरिस्म की शायद मुशर्फ ने बोला था गुड टेरिस्म और बैट टेरिस्म आज अगवानिस्तान से तागे उसका वो फाइदा उठा सके एंगले इलेक्शन में तो उस विए से एक कुल मिलाकर आखरी सवाल मेरा यह रहेगा मैं आप सी यह जाना चाहूंगा कुल मिलाकर जिस मजबूती के साथ परधान मंतरी नरेंद्र मूदी अंतरास्टियों मंचों पर अपनी आवाज रखते हैं जिस तरही के से हूस्टन वो पाउंचे विपक्ष जो मर्जी कहता रहे लेकिन अगर मुक्तलिफ 48 स्टेट से साथ हजार की जनता वहां पाउंचती है महज उन्हें सुनने के लिए कुछ ना कुछ विश्वास तो वो रखती है नहीं नो डाउट रखती है और वो एक बड़े अच्छे वक्ता हैं और लोगों से करेक्ट होना जानते हैं उसके अलावा जो है एक वर्ल्ड लीडर के तौर पे भी वो उभर रहे हैं और लोगों को और आज जो मंच से बोला गया है यकीनन बहुत बड़ा मैसेज गया है पूरे विश्व में लेकिन अगर हमें तंग करोगे तो हमारा आग्रोश भी अब देखने को मिलेगा इन बातों के साथ दरसल अपने भाशन को मुकंबल किया परधान मंतरी नरेंद्र मूदी ने यूएन के चोहत्रमे सेशन में चलिए तो इस चर्चा में फलाहल के लिए इतना ही सभी महमानों का बहुत बहुत शुक्रिया